दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं colgate-palmolive stock के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर गिरावट हमें देखने को मिली, लेकिन जैसे ही क्लोजिंग के करीब आया स्टॉक, यहां पर एक शानदार मूव हमें देखने को मिली। करीबन सोलह सौ चौबीस रुपये पर क्लोजिंग स्टॉक ने बनाकर दिखाई। थ्री आवर चार्ट की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर अभी भी गिरावट स्टॉक में जारी है। अगर यही डाउनफॉल जारी रहता है तो देखिए नीचे की तरफ आप चाहें तो पंद्रह सौ रुपये का एक सपोर्ट लगाकर चल सकते हैं। अगर इस सपोर्ट लेवल को भी ब्रेक करके स्टॉक नीचे जाता है और निचले लेवल्स दिखा सकता है, तो सपोर्ट का यहाँ पर पूरा ध्यान रखना है। बात करें टारगेट्स की, जिस प्रकार से एक ग्रीन बुलिश कैंडल हमें देखने को मिली है, अगर इसी प्रकार से तेज़ी जारी रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो हैं सोलह सौ पचास सत्रह सौ रुपये तक के टारगेट भी जल्द ही colgate-palmolive अचीव कर सकता है। तो देखिए यहाँ पर सपोर्ट का पूरा ध्यान रखना है, स्टॉप लॉसेस लगाकर चल सकते हैं और अभी थोड़ा अवॉइड करें फ्रेश बाइंग अगर आप यहाँ पर करना चाहते हैं। जैसे ही बाइंग का शानदार मौका बनता है हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है स्टॉक के अंदर। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।